डियर फ्रेंड्स, दोस्तों आज की इस खास वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से आप लोग यूट्यूब पर लाइव आ सकेंगे, वो भी विदाउट 1000 subscribers. यूँ तो आपके पास 1000 subscribers होने चाहिए, तभी आप लोग यूट्यूब पर लाइव कर सकेंगे। तो इसके लिए एक ट्रिक मेरे पास है, वो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र में जाना होगा। तो वहाँ पर आप सर्च करेंगे m dot YouTube dot com या W W dot YouTube dot com. उसके बाद आपको यहाँ ऊपर ए थ्री आइकन्स दिख रहे हैं, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ से आप सिलेक्ट करेंगे ये वाला डेस्कटॉप साइट। तो उसके बाद आप क्लिक करेंगे, मैं आपको जूम करके दिखाऊंगा। यहाँ आपको राइट साइड में सबसे ऊपर यहाँ ये आइकन दिख रहा है, यानी आपके चैनल। यहाँ पर आप इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ से हमने ट्राई किया कि तो यहाँ पर हमारी चैनल ही लॉग्ड इन है, लेकिन यहाँ से आप लोग लाइव नहीं कर सकेंगे। आपको करना क्या होगा, ये जो आपको यहाँ पर ऊपर प्लस साइन दिख रहा है यहाँ वाला, इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो उसके फिर नीचे है गो लाइव, यहाँ पर इस पर आप क्लिक करेंगे। देखिए इस पर क्लिक करने के बाद आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन ये मांगता है। सबसे पहले यहाँ ऊपर क्रिएट ए टाइटल, यहाँ पर आप टाइटल जो भी रखना चाहेंगे लाइव स्ट्रीमिंग का वो आप रख सकेंगे। तो उसके नीचे यहाँ पर ऑप्शन है पब्लिक के लिए या प्राइवेट आप रखना चाहेंगे, ठीक है। तो उसके नीचे यहाँ पर yes it is made for kids, no it is may it is not made for kids, जो भी होगा वो आप सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप ऐड ए डिस्क्रिप्शन लिख सकेंगे। तो नीचे एडवांस्ड सेटिंग है, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर है एलो चार्ट, ये तो ऑन ही है। तो और इसके बाद यहाँ नीचे this video contains paid promotion such as paid product placement, इसको आप ऑन रखेंगे। फिर उसके बाद आप यहाँ नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर क्या रहा है, स्माइल फॉर ए थंबनेल।
अपलोडिंग थंबनेल यहाँ पर हो रहा है। आप चाहेंगे तो इसको आप चेंज भी कर सकेंगे, कोई कस्टमाइज्ड थंबनेल यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकेंगे। उसके लिए आपको इसी पर क्लिक करना होगी। यहाँ पर रिटेक थंबनेल या अपलोड कस्टम थंबनेल, नीचे यहाँ पर हम कस्टम थंबनेल करेंगे सिलेक्ट। फिर आप लोग सिलेक्ट करेंगे जो भी आपको सिलेक्ट करना होगा। तो उसके बाद आपको नीचे यहाँ ऑप्शन दिख रही है, यहाँ गो लाइव, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी लाइव स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर going live depends upon network, तो यहाँ पर नेटवर्क की कनेक्टिविटी कम है तो इसमें टाइम ज़्यादा ही लगेगा। बस यही तरीका है लाइव करने का। Thanks for watching this video.